स्माइशकार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटिब कैनल ग्यान शाला में और आज मैं कपिल आपके लिए आपके लिए टाटा इस्टील ऐटी से रिलेटी एक इंपोर्टन्न न्यूज और वीडियो ले कर आया है उसके आज आज के तारीक है आज तारीक है आपका बारा चार दो हजार बाइस देखिए टाटा की जो फॉर्म भढ़ने की लास्टेट दस अप्रेल थी और आज 12 अप्रेल में ही बच्चों को ओनलाइन टेस्ट के और अप्रेल रखी गई है और यह बात अभी हो सकता है कुछ लोगों को अभी मेल नहीं आये होंगे किसी लोगों को आने लगे किसी को नहीं आएंगे तो आप थोड़ा सा वेट करें एक दो दिन का इंतिजार करें टाटा आपको मेल भेज देगा अगर सब कुछ आपने ठीक अपलोड कराता है या पिर आप से आपकी जो परसेंटेज पूछी जाती है उनका क्राइटेरिया के वह इतनी है ताकि एक लेवल पर आपको शोट लिस्ट कर लिया जाए चाहे वह 65 परसेंट रखा गया हूँ या 70 जो भी क्राइटेरिया रहे ठीके जहाथ है कि 65 परसेंट तो इसी तरह से इवनिंग में 6 बजे के असपास मेल बेजने स्टार्ट हुए थे एक्जाम दे पहले लगबग दो हफ्ते पहले तो वही पैटर्न इस बार भी है तो तब भी ऐसा हुआ था कि फर्स डे तो मुझे भी मेल नहीं आया था तो सेकिंड डे की रात को आट बजे मेरे को मेल आया था जब तक सबके लगबग मेल आकर खतम होने का एक दम ऐसा लग रहा था कि शायद मेल नहीं आने वाला लेकिन तब 8 बजे रात को मेल आया था तो आप भी वेट करिएगा पेशिंस रखिएगा वेट आपको मेल आ जाएगा इसका टेंशन ना ले देखे इस बार हुआ क्या है देखे टाटा स्टील एक पतलब आप समझ यह का कि वह कैसे खेल इस बार कितना बढ़िया उन्होंने क्या किया आपका हर बार 19-20 में आपको टाटा स्टील एक्जाम होता था उसको कंड़क्ट टाटा सा एंकेट लेकिन इस बार टाटा स्टील ने ठीक है तो इसकी कोई दिक्कत नहीं है एक्जाम पैटन वही है आपको पता है अब चाहिए एक्जाम यह करा है इससे कोई फरक्त पड़ने वाला नहीं है कि क्या हो कुछ कुछ शायद आपके डाउट होंगे आप सोचते होंगे कि कौन पेपर टफ होगा किसका पेपर टफ होगा और इसका पैटन अपना लग हो टाइप अफ कोशन भी अलग हो सकते हैं लेकिन इतबार साफ आपको नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है कि क्या होता है को इसके बारे में थोड़ा सा भी डिटेल में देखेंगे कि आपको क्या देखना चीए और कैसे कैसे आपको पेपर आपका नॉर्मल होगा कोई दिकत नहीं करा रहा है मेटेल कराए या फिर आपका एमकैट करायों कोई प्रक नहीं परने वाला पेपल आपका नॉर्मल कोगनेटिक टेस्ट का पैटन है थोड़ा तक अब नंबर ऑफ कोशन कितने आएंगे यह नहीं पता नंबर ऑफ कोशन बने कि आपका इंगलिश आएगा कि नहीं आएगा रीजनिंग होगा क्वांट होगा अभी पैटन के बार में कुछ नहीं पता है तो थोड़ा साम देखे आपके बाद समय बचा हुगा उस समय में आप एक काम करें आप इसकी वेबसाइट है आप Google पर सर्च कर सकते हैं ठीक है इसकी वेबसाइट पर जाएं इसकी वेबसाइट को थोड़ा से एक स्प्लोर करें आपके सामने या इसकी वेबसाइट दिखाने वाला हूं यह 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 आप गूगल में सर्च किया हुए है ठीक है यह आप गूगल में सर्च करेंगे आपका मर्सा मेटल को आप यहां पर देख सकते हैं इनकी वेबसाइट मैंने खोली हुई है मेटल.com की यहां आप देखिएगा यह इनकी वेबसाइट का फ्रंट पेज है होम पेज होम पेज पर आप यहां जब जाएंगे आपको थोड़ा समझ माएगा एक रिसोर्स में आप जाएं एक बार ठीक रिसोर्स में आपको दिए हैं कॉम्पेटेंसी लाइबरी इस लाइबरी में आ मतलब किया और किस प्राकार के कोश्चन यहां से पूछे जा सकते हैं आपसे जन्रली क्या पैटर्न हो सकता है ठीक है जब तक इंटरनेट थोड़ा स्लो है यह हो गया ठीक है कॉगनेटिव जो आपका आप सेक्शन अपने आप उसको खोले उसको बैठे थोड़ा साइट प स्लाइज इंटेलिजेंस बहुत सुनने में बहुत बड़े बड़े नाम है लेकिन है कुछ नहीं आप थोड़ा सा नीचे जाएंगे स्लाइट डाउन करेंगे आप देखेंगे कि क्या है क्या नहीं है यह आपका को ब्रेन फंक्शन को मेजर करने के लिए किस तरह के इस तरह साइट में समय बिताएंगे आप समझ जाएंगे क्या इस तरह के कोश्चन आने वाले या बच्पन से करते हैं कोई इसमें बहुत ज़्यादा डिफिकल नहीं है कुछ नहीं है बस आपका एट टॉइट टाइम आपका एट पॉइंट ऑफ मुमेंट आपको बस क्लि स्ट्रक्चर इसमें कौन सा पैटर इसको फिल करेगा बेसिक बच्चों वाले सवाल होता है लेकिन अगर आप उसी मुमेंट पर आपको टकर गया तो ठीक है वरना तुर आपको दिक्कत हो जाती है समझ रहो समय बिताओ थोड़े इस तरह की को लगाओ प्रैक्टिस करो अब इस तरह को देखा अंदर बहुत सारे डॉमेंस क्या क्या है नुमेरिक अबिलिटी चेक करेगा वर्बल अबिलिटी है आपकी डेटा एनलेसी से अपका क्रिटिकल तिंकिंग डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग इस से बेस्ट आपको जो कॉस्चिन आएंगे आपका एमकेट का भी पैटर्ण वही है इसका भी पैटर्ण वही है यो थोड़ा बहुत चेंजिस में देख रहा हूं और थोड़ा बहुत चेंजिस आपका एमकेट में इस तरह के कॉस्चिंस नहीं पूछे जाते हैं तारेट नुमेरिकल अबिलिटी पर ही जयदा फोकस रहता है लेकिन इसका cognitive test जो आपका pictorial memory को भी डिफैंड कर रहा है तो आपका intelligence को भी चेक कर रहा है और साथ-साथ आपका कुछ decision making से related आपको में ख्याल से इस तरह के questions भी आपको जो आप अगर आप SSE या banking की त्यारी करते तो वहां इस तरह के questions पूछे जाते तो reasoning का पार्ट इसमें अच्छा गासा उस तरीके का भी पूछा जाएगा ठीक है तो आप इस site में थोड़ा सा समय बिताए इसमें जिस टाइप के questions को ही थोड़ा सा प्रेक्टिस करेंगे तो आपका cognitive test स से इलेटिड जो queries हैं उससे आपकी प्रेक्टिस से बहुत तरीके से हो पाईगी मैं कोशिश किया मैं थोड़ा सा explore दो किया website को आप अपने आप से से कितने questions आने वाला है cognitive से कितने आएंगे और technical से कितने आने वाला है इसके बार में कोई जानकारी नहीं है और अगर cognitive से आएंगे तो कितना आएंगे रीजनिंग के क्या पार्ट रहेगा कैसे कैसे हो होने वाला इसके बारे में जानकरी अभी तक तो नहीं है बाकी एक्सप्लोर करेंगे समय के साथ चाहिए थोड़ा पता लगे फिर डॉमेंड कॉंपेटेंसी इसको भी एक्सप्लोर करेंगे बाटिक आप ठीक डॉमेंड के बारे में ध्यान से देखें इसमें आपको साफ साफ लिखा हुए क्या क्या है कंप्यूटर एडिट डेजाइन थर्मोडाइमिक्स फ्लूट मेकैनिक्स मैनुक्टेक्ट्रिंग प्रोसेसेस स्टेंट उफ मटेरियल मशीन इन सब से रिलेटिटिव आपके आपके आने वाल है तो यह आपका पेपर का इस वेबसाइट को थोड़ा सा विजिट करें इसके अंदर जाएं ठीक डॉमेंड के अंदर थोड़ा बहुत आपके पड़ सकते हैं क्या क्या है इसके अंदर यह आपके टॉपिक्स लिखे हुए हैं लगबख सारे इसके अंदर मैं आप एक टार अगर होता है तो देख लेथे तो इसे आपको थोड़ा वोट वेबसाइट को दखेंगे जाना नहींगे तो आपको थोड़ा साब पता चल जाएगा कि यह असल में आपके किस चीज पर खेलते एं का इक्जाम का लेवल क्या है किस तरह के चीन चर्मोइट कह kept it ने किस दॉल से टो starting से आपेंशन कर सकते हैं तो इसके स्वाण कर सकते हैं стंके लिए प्री है हinaire क्लिए हों से लिए भी है इलेक्टरिकल के लिए भी है बात प्रोडाक्शन इंश्यनेरिंग के लिए एविलेपल ऑन रिक्वेस्ट होगा इन्स्रिमेंटेटल के लिए खुला है। इन्जियर के लिए अविलेबल है रिट्र के लिए नहीं है कि अप्रिट्यूट टेस्ट पर आटो मोबिल इंजिनिरिंग के लिए भी नहीं है सिविल के लिए भी खुला हुआ है अब इस तरीक से इसको एक्स्प्रोर करें और देखें वेब साइट को आपसे थोड़ा सा थाइप के बारे में थोड़ा सा अपको आपको को पता चलेगा थीक है यह यह वार जिन्द पार करें अřे इसको आपना यह लिखा होगा तो मैं जानता नहीं हो आगे इसमें खोला नहीं है कभी आप यहां से जाएं और इसको एक्सप्लोर करें बेसिकली यह वीडियो पनाने का पंड़ा ही है कि मैं आपको थोड़ा से यह बता पाऊं कि जो मैटल की एक्सप्लोर करें तो आप उनकी मेंटालिटी को नहीं समझेंगे किस तरह की कोश्चन से कराऊंगा भी दो-चार दिन मैं भी इसको देखूंगा एक्सप्लोर करूंगा उसके बाद थोड़ा बहुत जो आइडिया मिलेगा इससे पहले कहां का एक्जाम कंड़क्ट करा चुको है अगर वह प्रीवेस कोश्चन पेपर एविलेबल है तो उनको भी प्रोवाइड कर आपको लगता है इससे प्रीवेस यर भी कहीं है इसने जो एक्जाम करें के कॉश्चन पेपर्स आपको मिल जाते हैं तो उसके बारे में थोड़ा सा अगर इन्फोर्मेशन देंगे तो कौशिश करूंगा कि कैसी वीडियो बना पाऊंगा आपके लिए जहां मैं आपको थ को आज दा चाहसी नहीं आया है तो वह तैंशन ना ले मेल और आज आए आ जाएगा आज नहीं तो कल आनुए गा सुबह नहीं तो शाम आजाएगा लेकिन मेल जरूर आएगा टेंशन ना लें बिल्कुल भी सिर्फ और सिर्फ इस वेबसाइट पर जाएं इसको खोलें इसको एक्स्टोर करें कहीं अगर थोड़ा बहुत आपको समय मिलता है तो एक बार देखें कि प्रीविएस एर इसने किस-किस इंस्टिउशन के लिए एक्जाम कराए हैं और किस तरह का एक्जाम का पैटर्न रहा है अगर कहीं आपको ऐसी इंफोर्मेशन मिलके तो बहुत ज्यादा वैल्यू एड़िए इंफोर्मेशन को शेयर करें कमेंट बॉक्स में लिखें आप वहां लिखेंगे तो मैं इसको जानशाला कि वाई टी एड़ेट जीमेल डोटकम पर आप शेयर कर सकते हैं इस जीमेल डोटकम पर मुझे इमेल कर सकते हैं और मैं उसके बात जो भी इंपूर्ट होंगे मैं आपको वीडियो के फॉर्म में मुझे पास जितना भी डेटा क्लेक्टिड होगा वो सारा डेट जानशाला तो सबको हेल्प होने वाला है सबको एक डेटा एक साथ मिलने वाला है तब तक करें त्यारी करें देखें जुट जाहिए केवल दस एक दो हफ्ते का टाइम भी नहीं बचाए आपके पास 24 अप्रेल को पेपर है आज 12 अप्रेल केवल आपके पास मानगे चुले को समझ नहीं कोशिश करें और इसी बेस पर अपनी प्रिप्रेशन को आप आगे बढ़ें ठीक है तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए पर इत्यारी करते रहिएगा और प्लीज प्लीज दू लाइक शेयर और सब्सक्राइब और चैनल कमेंट करो देख रहा हूं आपके काफी लोगों के कमेंट आया है प्रीवेस वीडियो पर मैं और काफी लोगों ने लाइक किया उसके लिए बहुत बहुत थैंक्यों आपका मैं आपके सभी कमेंट के जवाब शायद नहीं दे पा रहा हूं मैं भी कुछ अपना लाइफ में फोड़ा सारी इसको बताएं जो आपकी लिखते जाएं मैं उनको सबको पढ़ जरूर रहा हूं क्लेक्टिव करके आपको जरूर जवाब दूंगा यह मेरी रिस्पॉंसिबिलिटे और मैं इसको भखू भी निभाऊंगो तब तक के लिए आप अपना त्यारी करो धन्यवाद